होस्टेडिंग से घबराई कमना सरकार अब डामेज कंच्रोल में जुट गई है जो सिये मंत्रियों तक से मिलते नहीं थे वे अब रूठे विधायकों से वन टू वन चर्चा कर फरकार बनी रहे इसकी कवायद में लगे हैं निर्दली और समर्थन दे रहे विधायकों को पत दिये जाने का आश्वाशन दिया जा रहा है इस मामले में सबसे बड़ी बात ये है कि अचाना गायब हुए विधायकों का साफ कहना है कि उन्हें किसी ने भी पंधक नहीं बनाया था इस बीज ख़बर है कि मुखिमंत्री कमलनाथ जल्द अपने मंत्री मंडल का विस्तार करे गए इस मामले में अब तक बीजेपी ने अपने पत्ते नहीं खोले हैं घुरभं की परिक्रमा कि इस बीच कउंग्रेस के ही विदायक हरदीब सिंग डंग ने कमलनाथ से नाराज़ की दिखाते हुए इस्तीफा। तक्रीवन 16 कॉंग्रेस विधायात मुख्मन्त्री और सरकार से नाराज है। ऐसे में वरिष्ट कॉंग्रेस नेता जोतीरादित्य सिंध्या की उपेक्षा को मुद्धा बना कर सरकार के मंत्रियों की बयानबाजी ने भी कॉंग्रेसी किले की बुनियाद हिला कर रखती है। नादर होगा इस साफ है कॉंग्रेस की भीतर ही भीतर कुछ ही और ही खिचडी पक रही है ऐसे में मुखमंत्री कमलनाथ एक डम जमीन पर हैं और सरकार बचाय रखने के लिए जमीनी बात कर रहे हैं उनको समर्थन दे रहे हैं विधायक सुरेंद्र सिंग शेरा बैंगलूर से लोटे और सीम कमलनाथ से मुलाकात की सूत्र बताते हैं कमलनाथ ने उन्हें शीघ्र मंत्री बनाने का आश्वाशन दिया है विधायक शेरा ने कॉंग्रेस के साथ होने की बात कही लेकिन साथ ही ये भी कहा कि उन्हें किसी ने बंधक नहीं बनाया था इस मसले पर वे कमलनाथ ने अगनीपत कवीता ट्विट की जो बताती है यह तुफान आने के पहले की खामोशी का मंजर है दूसरी तरफ इस मसले पर बीजेपी ने कॉंग्रेस के पाले में बॉल डाल दी है बीजेपी के बड़े नेता दो दिन से सब पर दिल्ली में मन्थन कर रहे हैं वहीं बीजेपी नेता नरुत्तम मिश्रा और सुरेंदर सिंग शेरा एक ही फ्लाइट से दिल्ली से भोपाला आए हैं भाजपा विधायक नरुत्तम मिश्रा ने कहा है कि कॉंग्रेस को अपने ग्रेवान में जहाकने की आदत नहीं है दूसरों में दोश ठूनती है कॉंग्रेस आरोप लगा रही है बीजेपी के नेताव ने कॉंग्रेस के विधायकों को पैसे देने का लालाज दिया है लेकिन कॉंग्रेस उसका कुछ प्रमाण नहीं दे रही है नरुत्तम मिश्रा कॉंग्रेव पच्छुटकी लेते हुए कहा है कि कहा कहा उनके गद्दार छुपे हैं कुछ और खुलापा होने दो बंदग बना के रखे हुए खरीद फरोगत हुए है कि वो सारे के सारे विधायक मानी एरदल शींगी मानी संजीब जी मानी रमाबाई जी मानी राजीप शुकला जी सब ने कह दिया कि हमें कोई बंदग बारा सकता है कि इससे बड़ा जूट गोई बोल सकता है कि देखेंगे मंतन है परिवर्तन का कुछ और तमासा होने तो कहां उनके करदार छुपिये हैं कुछ और पुलासा होने है संगीत की स्वद लहरियों से सांस्क्रित एक ताने बाने तक चंबल के पीड़ों से नकसलवादियों के गड़ तक जोपड़ी से महलों तक ठेलों से मेलों तक पकडंडियों से सड़कों तक गाउं से शेहरों तक व् आप देख रहे हैं दखल न्यूज